नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका निव जिंदी भात में तो दोस्तों अभी तक नुक्लियर पावर सम्मरीन को सबसे खतरनाक समुद के अंदर हथियार माना जाता था लेकिन अमेरिका ने इसे भी एक निश्ट लेवल पर चला गया और वह साबित फिर से कर दिये कि उसे दुनिये का सूपर पावर देश क्यों कहा जाता है और इस सबसे बड़ा जटका चाइना को लगा है क्योंकि चाइना जो की बहुत ही बड़ी संख्य में सम्मरीन तयार कर रहा था और दुनिये के सभी देशों के उपर दभा बना रहा था फिर जापान, अमेरिका, ताइव सबसेंगे अपरेट का ब्याइट कर सकते हैं, और क्या है इसकी स्टेल्ट का विल्टी, और इस अमेरेकी नवसेना के लिए केमचेंजर और चेनी सेना के लिए काल क्यों माना जा रहा है, सब कुसष जानेंगे इस वीडियो में बस आब वीडियो के अंतक बने रहिएगा, तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो दोस्तों अमेरिका की प्रमुखतिया निर्माता कंपनी बोईंग ने एक ऐसे पंडूबी ड्रोन की टेस्टिंग कर रहा है जो जिसे अमेरिकी नौसाइनिक साइक्रो केमिलिटर दूर से ही इस्तिमाल कर सकते हैं और इससे वो दुस्मन देशों के संबरीन विद्धपोथ और अंटी सेप मिसाइल से सिप को तबाह कर देंगे और जिसे अमेरि को थी दूर बैटकर इसे अप्रेट कर रहे हैं अगर इसके हथियारों की बात करें तो यह 45 लाइट वेड़ टार्पीडओ और 48 अवीë टार्पीडओ को लेकर जा सकते हैं इसपर अन्टी सिप मिसाइल भी तैयर किए जा सकते हैं ताकि यह को भी तबह कर सकें और यह सता परिश्तिती दुपोतों को और समुद्र में सम्मरीन सभी को तबा कर सकती है और यह इसे दुसमन्देश ट्रैक भी नहीं कर सेते हैं क्योंकि यह एक स्टेल्थ ड्रोन है दोस्तों आपको बता दे कि यह सम्मरीन ड्रोन इतनी खतरनाक है समुद के अंदर माइस को भी बिचा सकती है जिससे दुसमन देश के सम्मरीन उस माइस में फच जाते हैं और उन्हें बलाश कर दिये जाता है इने के लिए सबस्रे बड़ा थेड़ी ही है क्योंकि वह अपने सम्मरीन के संख्या को इतनी जादा बढ़ा चुका था जिससे वह अमेरिका तक को टकर देने के लिए तयार था और कायता रहता था कि हमारे सम्मरीन अमेरिके के सम्मरीन के बराबर है लेकिन अमेरिके ने उन सभी सपनों को पल भर में ही चूर कर दिया और उसने बताया दिया, साबित कर दिया कि वह दुनिये का एक सूपर पावर देश क्यों है और चाइना को अभी वहां तक पहुचने में कितना सम्मे लग सकता है क्योंकि दोस्तों सम्मरीन को मनाने में काफी पैसे खर्ष होते है और चाइना ने एक बहुत ही बड़े एमांट खर्ष करके अपने इस सम्मरीन बेड़ों को तयार किया था तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इंडिया को भी ऐसे ही ड्रोन की बनाने चाहिए चाहिए मिलेते हैं आप सेreyi वीडियो में तब तक के लिए जाएं दोस्तों